Hello everyone and welcome to our YouTube channel Bhavyam classes. मैं हूँ आपकी पॉलिटी की टीचर भूमि बजाज और आज मैं आप सबके बीच में संविधान का निर्माण प्रक्रिया इसका Part-2 लेकर उपस्थित हुई हूँ। हमने अपने फर्स्ट पार्ट में डिस्कस किया था कि संविधान क्या है, संविधान के कार्य क्या हैं, भारतीय संविधान की विशेषताएँ क्या हैं। इसके साथ-साथ हमने ये भी डिस्कस किया था कि संविधान को बनाने वाली संविधान सभा, इसका निर्माण कैसे हुआ, इसका स्वरूप कैसा है, स्ट्रक्चर क्या है और उद्देश्य प्रस्ताव पर भी चर्चा की थी। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम अपने उस टॉपिक को आगे कंटिन्यू करेंगे। सो आई होप आप इस वीडियो को लाइक करेंगे, शेयर करेंगे और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। सो लेट्स स्टार्ट। हमारा टॉपिक है संविधान सभा एवं संविधान निर्माण प्रक्रिया। यहाँ पे बात आती है संविधान सभा की समितियां। तो संविधान सभा ने संविधान अच्छे से बन सके इसके लिए अलग-अलग कार्य करने के लिए क्या किया, अलग-अलग समितियां बना दी, कुछ बड़ी समितियां और कुछ छोटी समितियां। अब समिति क्या होता है? समिति यानी संस्था जहाँ पे बहुत सारे व्यक्ति बैठते हैं और एक पर्टिकुलर वर्क के ऊपर काम करते हैं। ये देखो, संविधान के निर्माण से संबंधित अलग-अलग कार्यों को करने के लिए 8 बड़ी समिति और अन्य छोटी समितियां बनाई गई। अब बड़ी समितियां कौन सी थी? पहली थी संघ शक्ति समिति, जिसके अध्यक्ष थे जवाहरलाल नेहरू जी। दूसरी थी संघीय संविधान समिति, इसके भी अध्यक्ष जवाहरलाल नेहरू जी थे। इससे आपके CUET के एग्जाम की दृष्टि से कोई एक्सप्लेनेशन तो नहीं आएगी, लेकिन वो समिति का नाम देखकर जरूर पूछ सकते हैं कि इसका अध्यक्ष कौन था। प्रांतीय संविधान समिति के अध्यक्ष थे सरदार वल्लभ भाई पटेल। प्रारूप समिति, इसके अध्यक्ष थे बी आर अंबेडकर जी। ये इन सब में से सबसे इंपॉर्टेंट समिति है जिसके ऊपर अभी हम आगे डिस्कस करेंगे। फिर मौलिक अधिकार और अल्पसंख्यक संबंधी परामर्श समिति, जो मौलिक अधिकारों पर और अल्पसंख्यकों से जुड़े मामलों पर एडवाइस देती थी, ये समिति के अध्यक्ष कौन थे? सरदार वल्लभ भाई पटेल। प्रक्रिया नियम समिति, इसके अध्यक्ष थे राजेंद्र प्रसाद जी। और राज्यों के लिए समिति, ये समिति बनाई गई थी कि राज्यों से बातचीत हो सके, राज्यों से समझौते हो सके। इसके अध्यक्ष कौन थे? जवाहरलाल नेहरू जी। और बच गई एक संचालन समिति, इसके अध्यक्ष थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। तो हमने जो 8 बड़ी समितियां थी उसका अध्यक्ष कौन था, इसके ऊपर तो बात कर ली। अब हम बात करेंगे कि छोटी समितियां कौन सी थी। तो कार्य संचालन समिति, जिसके अध्यक्ष थे डॉक्टर के एम मुंशी। भाषाई प्रांत आयोग, जिसका क्या था, भाषा के ऊपर डिस्कस करने के लिए, इसके अध्यक्ष थे एस के डार।
और वित्त एवं कर्मचारी समिति के अध्यक्ष थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। छोटी समितियाँ और भी बनी थी, लेकिन जो ये महत्वपूर्ण थी ये मैंने आपको बता दी। अब हम आगे बात करेंगे प्रारूप समिति, जो एक बड़ी समिति थी। इसके ऊपर अब हम डिस्कस करेंगे क्योंकि ये इंपॉर्टेंट थी। तो देखो, संविधान का प्रारूप तैयार करने के लिए इसका गठन किया गया, ठीक है। प्रारूप क्या होता है? प्रारूप यानी फॉर्मेट। प्रारूप का मतलब है फॉर्मेट। तो इसका गठन संविधान का प्रारूप तैयार करने के लिए हुआ और इसने क्या किया, जितनी भी समितियाँ थी ना, उससे जो भी प्रस्ताव थे उसके ऊपर चर्चा की और उसके बाद उसको पेश किया, ठीक है। 29 अगस्त 1947 में प्रारूप समिति का गठन हुआ। ये डेट आपको याद रखनी है। इसके अध्यक्ष कौन थे, हमने बात की पीछे अभी, बी आर अंबेडकर जी थे। और इसमें सदस्य कितने थे? सात सदस्य थे। एक तो बी आर अंबेडकर जी, एक के एम मुंशी, और कौन थे? अल्लादी स्वामी कृष्ण अय्यर। ये सब और भी थे जो इसके टोटल सात मेंबर्स थे जो प्रारूप समिति के सदस्य थे, ठीक है। अब हम बात करते हैं कि संविधान का प्रभाव में आना, यानी संविधान बन तो गया लेकिन ये प्रभाव में कब आया, कब इसके ऊपर डिटेल में चर्चा हुई। भाई हम क्या सिर्फ एक चीज बना के छोड़ देंगे, उसके ऊपर फिर डिस्कशन किया। पहले तो एक एक अधिनियम के ऊपर बहस हुई और उसको संविधान में सम्मिलित किया गया बहुत सोच विचार करके, और जो चीजें सम्मिलित की गई उसमें भी फिर डिस्कशन हुआ, उसको रीड किया गया, जिसमें तीन वाचन संविधान सभा में हुए और ये डिसाइड किया गया कि किसके अंदर संशोधन करना है, संशोधन मीन्स चेंज करना है, और किसे एज इट इज अपना लेना है। तो हमारा प्रथम वाचन हुआ 4 नवंबर 1948। 4 नवंबर को क्या हुआ, बी आर अंबेडकर जी ने जो अंतिम प्रारूप पेश करना था वो कर दिया संविधान सभा में। इन्होंने क्या किया, जो अंतिम प्रारूप पेश करना था वो कर दिया और इसी दिन प्रथम वाचन हुआ और ये चर्चा अब 5 दिनों तक चली। 5 दिन यानी 9 नवंबर तक।
जिसमें संविधान को संविधान सभा के अंदर पढ़ा गया और इसके प्रस्तावों पर चर्चा की गई। फिर द्वितीय वाचन हुआ 15 नवंबर 1948 से 17 अक्टूबर 1949 तक। और हमारा तृतीय वाचन हुआ 14 नवंबर 1949 से 26 नवंबर 1949 तक। इस बीच बहुत से संशोधन भी किए गए और बहुत से प्रस्तावों को वैसे ही अपना लिया गया। अब मैं बात करूँ संविधान पर कितने लोगों ने हस्ताक्षर किए, तो 26 नवंबर 1949 को तो हमने अपना संविधान क्या किया, अंगीकार किया, यानी भारत की जो जनता थी उसने संविधान सभा में संविधान को अपना लिया और वो लागू हो गया। कब? 26 नवंबर 1949। और अमल में कब आया? 26 जनवरी 1950 में। तो जब ये अंगीकार किया इसी तारीख में संविधान सभा में वैसे तो 299 सदस्य थे, ठीक है, लेकिन इसमें से 284 सदस्य ही उस दिन उपस्थित थे जिन्होंने संविधान पर हस्ताक्षर किए। अब हम आगे बात करेंगे कि संविधान का प्रवर्तन, ठीक है, यानी कि इसके अंदर कौन-कौन सी चीजें कब कब लागू हुई। तो देखो 26 नवंबर 1949 को तो इसको अंगीकार किया गया, यानी जो काम था वो कंप्लीट हो गया था। और नागरिकता, चुनाव, तदर्थ यानी अस्थायी, अस्थायी संसद, अस्थायी व परिवर्तनशाली नियम और छोटे शीर्षकों से जुड़े प्रावधान, ये जितने भी टॉपिक्स थे इन सब के ऊपर अनुच्छेद में इनको ऐड करके 26 नवंबर 1949 में संविधान में जोड़ दिया गया, ठीक है। कौन कौन से अनुच्छेद? 5, 6, 7, 8, 9। 5 से लेके 9 तक में क्या है, नागरिकता के ऊपर बात हुई है। ऐसे ही 366 में किस पे, आपातकाल के ऊपर बात हुई है। और इस सारे अनुच्छेद जो हैं ये कब, 26 नवंबर 1949 को ही संविधान में जोड़े गए। और जो शेष प्रावधान थे वो 26 जनवरी 1950 में संविधान के अंतर्गत जोड़े गए। जैसे 9 के अलावा अनुच्छेद 10 और 11 में भी नागरिकता के ऊपर ही बात कही गई है, जिसे 26 जनवरी 1950 के तहत जोड़ा गया। तो ये तो वो प्रावधान हो गए जो 26 नवंबर को जोड़े गए और बाकी वाले 26 जनवरी में जोड़े गए।
अब देखो, जो कोई भी एक चीज होती है ना, उसके गुण भी होते हैं, उसके दोष भी होते हैं। तो हमने तो ये बात कर ली कि संविधान जो बना हमारा वो कितना बेहतरीन बना था, लेकिन कुछ आलोचक ऐसे भी हैं जो इसकी कमियाँ निकालते हैं, यानी संविधान सभा की आलोचना करते हैं, संविधान की आलोचना करते हुए क्या बात कहते हैं कि ये प्रतिनिधि निकाय नहीं थी, यानी कि संविधान सभा में जो जनता है उसने संविधान सभा के सदस्य नहीं चुने थे। आलोचकों का ऐसा कहना है कि वयस्क मताधिकार नहीं हुआ, जनता ने वयस्क मताधिकार के माध्यम से तो नहीं चुना संविधान सभा के सदस्यों को, इसलिए इनका ऐसा कहना है कि ये प्रतिनिधि निकाय नहीं है। जबकि एक्चुअल में क्या बात है, एक्चुअल में तो जनता के जो प्रतिनिधि थे उन्होंने ही तो चुना था संविधान सभा के सदस्यों को, तो कहीं ना कहीं जनता की मर्जी भी यहाँ पे इंक्लूड थी। लेकिन आलोचक ये कहते हैं कि संविधान सभा प्रतिनिधि निकाय नहीं थी। और क्या कहते हैं कि संविधान सभा में संप्रभुता का अभाव है, यानी कि संविधान सभा का जो गठन है वो किस बेस पे हुआ। वो कहते हैं आलोचक ऐसा कि ब्रिटेन की जो सरकार है उसके प्रस्तावों के हिसाब से संविधान सभा का गठन हुआ, जैसे कैबिनेट मिशन था उसके बेस पे हुआ था। और कुछ तो ये भी कहते हैं कि संविधान सभा जो भी मीटिंग करती थी उससे पहले वो ब्रिटेन की सरकार से इजाजत मांगती थी। तो कहीं ना कहीं यहाँ पे संप्रभुता, यानी कि मतलब आप ही मेन हो, आप ही डिसीजन ले सकते हो, इस चीज का अभाव था संविधान सभा के पास, और उसको कहीं ना कहीं ब्रिटेन की सरकार के अंडर रह के काम करना पड़ा। और कई आलोचक क्या कहते हैं कि संविधान सभा ने तो समय की बर्बादी की है। क्यों? क्योंकि संविधान बनने में कितना समय लगा? दो वर्ष ग्यारह माह अट्ठारह दिन। तो आलोचक कहते हैं कि ये तो उन्होंने समय की बहुत ज्यादा बर्बादी कर दी कि भाई एक संविधान बनाने में इतना समय कैसे लग गया, जबकि वो क्या कंपेयर करते हैं कि अमेरिका का संविधान तो सिर्फ चार महीने में बन गया था। तो कुछ आलोचक ऐसा भी कहते हैं, जबकि जेन्युइन बात क्या है? जेन्युइन बात तो ये है कि संविधान सभा ने हर एक मुद्दे पे विस्तार से चर्चा की और बेहतरीन से बेहतरीन संविधान भारत देश को देने की कोशिश की, जिसमें वो सफल भी हुए और इसी वजह से समय लगा। आलोचक और क्या कहते हैं कि संविधान सभा में तो कांग्रेस का प्रभुत्व है, यानी कांग्रेस ही कांग्रेस मेन है और किसी भी समुदाय को, किसी भी और व्यक्ति को यहाँ पे प्रतिनिधित्व नहीं है, जबकि ये बात भी सही नहीं है।
आलोचकों का ये भी कहना है कि वकीलों और राजनीतिज्ञों का प्रभुत्व है, यानी कि संविधान सभा में सिर्फ़ वकीलों का और जो राजनीतिज्ञ हैं बड़े-बड़े उनका ही बोलबाला है, उनके माध्यम से कानून बनते हैं, उन्हीं की मर्जी चलती है, ठीक है। जबकि एक्चुअल बात क्या है? एक्चुअल बात तो ये है कि संविधान सभा में तो हर एक प्रतिनिधित्व सभी व्यक्ति को मिला, सभी समुदाय को मिला, चाहे वो सिख हो, हिंदू हो, मुस्लिम हो, एंग्लो इंडियन हो, पारसी हो। हमने अपने लास्ट वीडियो में भी तो डिस्कस किया था कि हर एक समुदाय को यहाँ पे प्रतिनिधित्व मिला ताकि संविधान सभा के निर्माण में, संविधान के निर्माण में हर एक समुदाय का योगदान जा सके। और कुछ आलोचक कहते हैं कि संविधान सभा में हिंदुओं का प्रभुत्व है, यानी यहाँ पर तो सिर्फ़ हिंदू ही हिंदू हैं। हालाँकि भारत में उस वक्त, उस समय तो बहुसंख्यक हिंदू ही थे, लेकिन बाकी कैटेगरीज को भी बराबर का हिस्सा देते हुए सभी का महत्व सेम था और सभी के सहयोग से ही संविधान का निर्माण हो सका। हालाँकि आलोचक ये बात कहते हैं, लेकिन हमारे संविधान निर्माताओं ने, संविधान सभा के सदस्य ने एक बहुत ही अच्छा और बेहतरीन संविधान हमें दिया है। आई होप आप इस वीडियो को लाइक करेंगे, शेयर करेंगे और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। यहाँ पे आपका ये टॉपिक खत्म होता है और हम कल आपके साथ लाइव एमसीक्यू सेशन में जुड़ेंगे और इस टॉपिक से कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज देखेंगे जो आपके सीयूईटी के एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। So thank you.